किस हद तक जाना है ये कौन जानता है, किस मंजिल को पाना है ये कौन जानता है, किस हद तक जाना है ये कौन जानता है, किस मंजिल को पाना है ये कौन जानता है। चलो मिलकर english सीख लें, किस रोज बिछड़ जाना है ये कौन जानता है, किस रोज बिछड़ जाना है ये कौन जानता है। Hey guys, welcome back to Startup English classes. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और एकदम झक्कास होंगे। तो आज की advanced english क्लास में हम बहुत ही गजब के सेंटेंसेस को सीखने जा रहे हैं जो हम अपने डे टू डे लाइफ में बहुत ज्यादा यूज भी करते हैं। आप कहते हैं ये वही कार है जो मैंने शादी में ली थी, ये वही कार है जो मैंने कल खरीदी थी, यह वही कपड़ा है जो परसों मैंने सिलाया था, यह वही पेन है जो तुमने मुझे मेरे जन्मदिन पर दिया था। तो मैं आर डियर स्टूडेंट्स, ऐसे सेंटेंसेस आप बहुत ज्यादा बोलते हैं। ये वही लड़की है जिससे तुम प्रेम किया करते थे, ये वही कोचिंग है जिसमें मैं पढ़ा करती थी, जिसमें मैं पढ़ाया करती थी। तो आज हम ऐसे ही सेंटेंसेस को सीखने वाले हैं। तो सेंटेंसेस जो हैं वो बड़े गजब के हैं, इसलिए वीडियो में इन तक जरूर बने रहिएगा ताकि ऐसे सेंटेंसेस को आप भी चुटकियों में सॉल्व कर सकें। सो लेट्स स्टार्ट। तो आज का हमारा जो सेंटेंस है वो ऐसे है, यह वही कार है, यह वही कार है आगे जिसने तुमने दिया था, यह वही कमरा है जिसमें मैं रहती हूँ, यह वही साइकिल है जिससे मैं स्कूल जाया करती थी। तो ऐसे सेंटेंसेस जहां पर यह वही के बाद में कोई नाउन आ जाएगा, बता दिया जाएगा। जैसे यह वही कार है जो पिताजी ने मुझे दी थी, यह वही लड़की है, यह वही लड़की है जो मुझे पढ़ाती है। यानी कहीं आपस में बात करें, यह वही लड़की है जो मुझे पढ़ाती थी, या फिर यह वही लड़की थी, लड़की है जो मुझे पढ़ाया करती थी। यह वही लड़का है जिसे मैं मार रही थी, यह वही लड़का है जिसे मैं मार रही थी, यह वही स्कूल है जिसमें वह पढ़ा करती थी, यह वही स्कूल है जिसमें वह पढ़ा करती थी, यह वही लड़की है जिसमें, जिससे तुम्हारा भाई प्रेम किया करता था, यह वही लड़की है जिससे तुम्हारा भाई प्रेम किया करता था, यह वही चैनल है जिससे मैं english सीखा करता हूँ, यह वही घर है जिसमें मेरी दादी माँ रहा करती थी, यह वही पेड़ है जहाँ गौतम बुद्ध ने शिक्षा प्राप्त की थी, यह वही गांव है जहां पर महात्मा गांधी रहा करते थे, यह वही दुकान है जिसमें हम लोग समोसा खाया करते थे। तो मैं आर डियर स्टूडेंट्स, है ना सेंटेंसेस गजब के? तो चलिए सीखते हैं। तो ऐसे सेंटेंसेस को सॉल्व करने का जो तरीका है वो बहुत ही आसान है। सबसे पहले आप लिखेंगे this is the, this is the ये आपका कॉमन है।
फिर जो नाउन आया होगा, जैसे यहाँ पर कार आया है, यहाँ पर लड़की आया है, यहाँ लड़का, यहाँ स्कूल और यहाँ लड़की, जो भी आया होगा, यह वही कार है, यह वही लड़का है, यह वही लड़की है, यह वही दुकान है, यह वही स्कूल है। तो जो भी स्कूल, लड़की, दुकान, लड़का आया है, इसको आपको लिख देना है। दिस इज दी, फिर नाउन जो होगा उसे मेंशन करेंगे। फिर आपको रिलेटिव प्रोनाउन यूज करना है। दैट जो है वो हर कंडीशन में लगा सकते हैं, यानी सभी के लिए आप सेंटेंसेस में जो, जो, जिसे, जिसमें, जिसका आया है, इसके लिए आप दैट का यूज कर सकते हैं। लेकिन और भी जो प्रोनाउन है रिलेटिव उनका भी यूज कर सकते हैं, जैसे हु, हुम, हुज, विच और भी हैं, हाउ मैनी, हाउ मच, उनका भी यूज कर सकते हैं। तो देखिए दैट लिखेंगे, हु अगर कोई सब्जेक्ट के बारे में बात कर रहा होगा तो हु, पर्सन में होगा और सब्जेक्ट है तो हु, ऑब्जेक्ट है तो हुम, और विच किसी भी चीज के लिए आएगा, और ईटीसी यानी और भी कुछ आ सकता है, प्लस सेंटेंस को लिख देंगे। सबसे पहले आपको लिखना है दिस इज दी, फिर जो नाउन आया होगा वो, फिर आपको दैट या रिलेटिव प्रोनाउन का यूज करना है सेंटेंस के अकॉर्डिंग, फिर आपको सेंटेंस का यूज कर देना है। बहुत ही सिंपल है, आइए सॉल्व करके समझते हैं। यह वही कार है जो पिताजी ने मुझे दी थी। तो फर्स्ट आप कर सकते हैं this is the car, that, that आप सभी के साथ यूज कर सकते हैं, दैट जो पिताजी ने, दैट फादर दी थी, मुझे दी थी, past indefinite tense, father gave me. First तो ये हो सकता है। Then you can say second is this is the car which father gave me. You can use any of these two. Next is यह वही लड़की है जो मुझे पढ़ाती थी। Then you can say this is the girl, this is the girl जो मुझे पढ़ाती थी, that teaches me, और this is the girl पढ़ाती थी, सब्जेक्ट की बात कर रहे हैं तो हु पढ़ाती थी, who teaches, who teaches me. Next is यह वही लड़का है जिसे मैं मारा, जिसे मैं मार रही थी। यह वही लड़का है जिसे मैं मार रही थी। So first this is the boy that I was मार रही थी, आई वॉज बीटिंग, और दिस इज द बॉय जिसे मैं मार रही थी, whom I was beating. देखिए यहाँ पर whom आया क्योंकि ऑब्जेक्ट की बात कर रहे थे, सब्जेक्ट में जिसे मैं मार रही थी, तो किसे के लिए whom होता है, तो किसे का जो हिंदी निकलेगा जिसे मैं, उसका भी whom ही होगा। यहाँ पर सब्जेक्ट की बात है जो मुझे पढ़ाती थी, पढ़ा कौन, जो सब्जेक्ट के लिए आया है, इसलिए यहाँ पर who का यूज हुआ है। यह वही स्कूल है जिसमें वह पढ़ाया करती थी। सो क्या बोलेंगे, this is the school, this is the school जिसमें, में, in which, in which, this is the school in which वह पढ़ाया करती थी। She used to teach, she used to teach, और she would teach भी आप कर सकते हैं, she would teach यहां पर इसकी जगह पर। नेक्स्ट इज, यह वही लड़की है जिससे तुम्हारा भाई प्रेम किया करता था। तो देखिए यह वही लड़की है, दिस इज द गर्ल जिससे तुम्हारा भाई, whom your brother करता था, यूज टू और वुड, प्रेम क्या करता था, यूज टू लव। तो मैं आर डी स्टूडेंट्स बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है और सेंटेंसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा हम यूज़ करते हैं। यह वही बैग है जो मैंने प्रयागराज से खरीदा था, यह वही कोचिंग है जहां मैं चार साल पढ़ाया था, यह वही अध्यापक है जो मुझे बहुत मारा करता था। तो ऐसे सेंटेंसेस के लिए हम सबसे पहले दिस इज दी लिखते हैं, नाउन लिखेंगे, that, who, whom, whose, which. That का यूज आप सभी के साथ कर सकते हैं। Who, whom, whose, which का यूज कंडीशन सिचुएशन के अकॉर्डिंग। सब्जेक्ट है तो हु, ऑब्जेक्ट है तो whom अगर पर्सन में है तो, और, अ, विच है यानी किसी प्लेस के लिए या चॉइस के लिए आया है तो विच का यूज करेंगे। अगर कहाँ आ गया है, जहां पर आ गया है तो वहां पर हम वेयर का यूज कर देंगे। यह वही स्थान है जहां मेरा जन्म हुआ था, this is the place where I was born, this is the place where I was born. तो ये हमारा क्या है, वेयर का यूज हो गया है। तो ऐसे आप किसी भी रिलेटिव प्रोनाउन का यूज कर सकते हैं। आइए एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं। यह वही कार है जो पिताजी ने मुझे दी थी। This is the car that father gave me, और you can say this is the car which father gave me. यह वही लड़की है जो मुझे पढ़ाती है। This is the girl that teaches me, this is the girl who teaches me. यह वही लड़का है जिसे मैं मार रही थी। This is the boy that I was beating और this is the boy whom I was beating. यह वही स्कूल है जिसमें वह पढ़ा करती थी। This is the school in which she use to read और स्टडी। पढ़ाया करती थी, पढ़ा करती, सॉरी, पढ़ा करती थी, ये नॉट पढ़ाया करती थी, पढ़ा करती थी, she use to study. By mistake I thought that it is teach. पढ़ा करती थी। This is the school in which she use to study और शी वुड स्टडी। करती थी मतलब पहले क्या करती थी, यूज टू का यूज होता है। यूज टू का यूज हम तब करते हैं ऐसे कार्यों को बताने के लिए करते हैं जो पास्ट काल में, पास्ट में हुआ करते थे बट अब नहीं होते हैं। पास्ट में हुआ करते थे बट अब नहीं होते हैं, तो वहां पर हम यूज टू का यूज कर सकते हैं या फिर हम वुड का भी यूज कर सकते हैं। मैं पहले यहाँ चार, यहाँ चार बजे आया करती थी, पहले मैं दौड़ा करती थी, पहले एक सप्ताह में आठ दिन हुआ करते थे, ऐसे सेंटेंस जो पहले हुआ करते थे अब नहीं होते हैं, यानी पास्ट के इवेंट को बताने के लिए करते हैं प्रेजेंट में जो अब नहीं होते हैं। यह वही लड़की है जिससे तुम्हारा भाई प्रेम किया करता था। This is the girl whom your brother used to love और whom your brother, whom your brother would love. Used to और वुड बोथ आर इक्वल. यह वही स्कूल है जिसमें मैं पढ़ा करता था। This is the school in which I use to study और आई वुड स्टडी। यह वही कमरा है जिसमें मैं पढ़ा करता था। This is the room in which I use to study और आई वुड स्टडी। तो my all dear students, I hope कि आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और फटाफट अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दीजिए ताकि वो लोग भी हमारे साथ जुड़ सके और डेली अपनी english को बेहतर से बेहतर बना सके। और आप में से कोई पहली बार वीडियो को वॉच कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज की क्लास को यहीं पर फिनिश करते हैं। See you tomorrow in next video. Till then bye and take care.